LangChain क्या होती है? बचपन में कभी आपने ट्रेन तो बनाई होगी, एक छोटा बच्चा आगे, उसके पीछे आप, उसके पीछे आप, उसके पीछे आप, और छुक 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 करके गाड़ी चलती रही। अब वो जो बंदा पहले लगा होता है, ट्रेन का डब्बा जिसे हमने बनाया होता था और पीछे पूरी ट्रेन बनी होती थी, इसको हम चेन भी बोलते हैं। चेन क्या होती है? आप यहाँ से हाथ पकड़ें और आपका हाथ जो दूसरा है वो कोई और पकड़ ले, ठीक है। You can also create the chain like that, या एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ कनेक्ट करें, फिर तीसरी के साथ, फिर चौथी के साथ, फिर पांचवी के साथ। पहले एक चीज़ का काम कुछ और हो, दूसरी का और, तीसरी का और, चौथी का और, पांचवी का और, लेकिन जब सब कुछ मिल जाता है तो इत्तेफाक में बरकत वाली स्टोरी आपको याद आती होगी। अब एक मॉडल जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल है उसका काम है सिर्फ रिस्पॉन्स देना या लार्ज लैंग्वेज के ऊपर काम करना, लेकिन आप चाहते हैं कि इसी एक रिक्वेस्ट के थ्रू हम इसको टेक्स्ट में रिस्पॉन्स भी दें, इमेजेस में भी दें, इसके प्रॉम्प्ट को भी करेक्ट करें और इस पे डिफरेंट मल्टी मॉडल्स लगा के इसको ऐसा आंसर दें कि ये सिर्फ हमारे ही प्रोग्राम को यूज़ करे, किसी और को ना करे। उसके लिए आप langchain यूज़ कर सकते हैं। LangChain के थ्रू, langchain एक लाइब्रेरी है बाय the way, ये वर्क फ्लो है, जैसे टेंसरफ्लो है, पांडाज है, ये एक लाइब्रेरी के तौर पे काम करती है। इसको वर्क फ्लो भी बोला जाता है। वर्क फ्लो क्या होता है? जिसके अंदर आप डिफरेंट किस्म की python कोडिंग करके you can create something out of it. अब मैं आपको दिखाता हूँ कि langchain कैसे काम करती है। ये है जी langchain हमारे पास, और langchain से हम क्या कर सकते हैं, हम ऐप्स बना सकते हैं like ChatGPT, which we are going to develop in upcoming days इंशाल्लाह, and then you will see कि हमारे पास डिफरेंट किस्म की जो ऐप्स हैं वो जनरेट होंगी। इसके कुछ पार्ट्स होते हैं which we are going to learn today. अब ये एक फ्रेमवर्क है या पैकेज है to build applications using large language models, क्योंकि लार्ज लैंग्वेज मॉडल के थ्रू हम चैटबॉट्स बना सकते हैं, हम एप्लीकेशंस डेवलप कर सकते हैं, we can create some kind of new software technique या technology based on the machine learning and deep learning and AI and large language model which can help people around the globe, ठीक है। और ये क्या करती है, it enables applications that are data aware and agentic. Agentic क्या होता है कि आप यहाँ पे अनसो, जो हमारे पास रीइंफोर्समेंट लर्निंग है उसको भी अप्लाई कर सकते हैं, कुछ पॉलिसीज बना सकते हैं कि सिर्फ ये शो करवाना, ये नहीं शो करवाना, ये शो करवाना, ये नहीं शो करवाना। इसकी मिसाल मैं दे के चलूँगा, आगे टेंशन ना लें। आप कोई ऐसा सवाल चैट जीपीटी से पूछें जो एथिकली गलत हो, तो वो फ़ौरन आपको जवाब देने से माफ़ी मांग लेता है कि ये हमारे एथिक्स या पॉलिसीज़ के अगेंस्ट है। वो चीज़ कौन पीछे से कंट्रोल कर रहा है? वो चीज़ ये एजेंट्स कंट्रोल करते हैं। एजेंट्स क्या होते हैं? एजेंट्स को बताया जाता है कि अगर ये हो तो ये आंसर होना चाहिए, ये हो तो ये आंसर होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आप अपने टेक्स्ट के अंदर कुछ रेसिस्ट लिख देंगे ना, तो वो एजेंट्स आपको रिप्लाई नहीं करेंगे। ऑन the other side अगर आपका टेक्स्ट बहुत अच्छा है तो वो एजेंट्स आपको खुशी खुशी रिप्लाई करेंगे और अच्छे वाला रिप्लाई करेंगे। Even you can categorize those agentic methods. समझ आ गई?
अब हम आगे चलते हैं। LangChain के यूज़ केसेस कौन कौन से हैं? आप चैटबॉट बना सकते हैं, आप आंसर क्वेश्चन, जो आंसरिंग क्वेश्चन के डिफरेंट किस्म के मेथड्स जो हैं उनके साथ ऐप्स बना सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं स्ट्रक्चरल डेटा को, एजेंट सिमुलेशन जिसकी बात मैंने अभी आपसे की वो आप कर सकते हैं, एजेंट्स को डिफाइन कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं विद अदर ए पी आईज जो हम आज करने वाले हैं ओपन AI की ए पी आई से और हगिंग फेस की ए पी आई से। We can also understand the code, we can also extract the information from different kind of, uh, P D Fs या different kind of books. Multi model analysis हम कर सकते हैं, मल्टी मॉडल्स को हम चेन कर सकते हैं एंड समराइज कर सकते हैं। और ये तो मैंने सिर्फ कुछ लिखे हैं LangChain के use, you can do a lot other things as well. इसके जो स्टेप्स हैं वो है मॉडल्स, चेन्स, प्रॉम्प्ट्स आप बना सकते हैं, इंडेक्स कर, कर, कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन को, मेमोरी को स्टोर कर सकते हैं। आपने देखा होगा जब आप चैट जीपीटी पे बात करते हैं ना तो उसको पिछला कॉन्टेक्स्ट याद होता है कि आपने पहले क्या लिखा था। वो जो कॉन्टेक्स्ट को याद रखना, लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी भी आपको याद होगा, उसके अंदर भी ये चीज़ थी, वेरिएबल ऑटो इनकोडर्स के अंदर भी ये चीज़ थी, और आपको मैंने डिफरेंट जो पीछे, अ, मॉडल्स बनाए हैं उसके अंदर मेमोरी एक मेजर कॉन्सेप्ट था टाइम सीरीज़ में भी और लार्ज लैंग्वेज मॉडल यानी कि एन एल पी के अंदर। तो LangChain मेमोरी को और भी एफिशिएंट बना देती है using different kind of models. Agents होते हैं फिर इसमें। अच्छा जी, प्रॉम्प्ट्स क्या होते हैं मैंने आपको पहले भी बता दिया, ये अलाउ करते हैं बेसिकली प्रॉम्प्ट इसके अंदर क्या करता है, this module allows you to build dynamic prompt using templates. आप क्या करते हैं, टेम्पलेट से डायनामिक प्रॉम्प्ट्स बना देते हैं, यानी कि जो यूज़र आपसे पूछ रहा है ना उसको फर्दर आपने एक स्पेसिफिक प्रॉम्प्ट में कन्वर्ट करना होता है। And it can adapt to different large language model types depending on the context, window size and input variables used as the context, such as conversational history, search results, previous answers and more. तो प्रॉम्प्ट्स जो हैं बेसिकली ऑटोमेट करते हैं, आपने जो भी क्वेश्चन किया है उसको फर्दर वो, आ, क्या करते हैं, डायनामिक, अ, टेम्पलेट्स के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। Models, This module of LangChain provides an abstraction layer to connect the most available third-party LLM APIs. It has API connection to approximately 40 public LLMs. जो पब्लिक L M, L L Ms हैं जिनमें चैट जीपीटी भी है, जीपीटी भी है, आपके पास लेमा भी है, there are many other, Bard की भी आगे होगी। तो ये सारी की सारी ए पी आईज जो हैं 40 के करीब, अभी तो ज़्यादा नंबर बढ़ गया, ये तकरीबन को 50-60 के करीब ये ए पी आईज हैं जो आप मॉडल्स, जो मॉडल्स हैं उनको ए पी आईज के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। आपने सिर्फ लिखना है ओपन AI, तो यहाँ पे आपके पास वो स्टार्ट हो जाएगा यूजिंग ए पी आई। और LangChain का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप चौ-, 40 मॉडल्स को इकट्ठा कर सकते हैं, ठीक है। आप मेमोरी को अच्छे इस, इस मॉड्यूल से आप क्या कर सकते हैं, कन्वर्सेशन हिस्ट्री को कंट्रोल कर सकते हैं। इंडेक्सिंग क्या होती है? इंडेक्सिंग होती है, आपने देखा होगा लाइब्रेरी के अंदर अक्सर औकात इंडेक्सिंग की होती है बुक्स की। You can refer the indexing to the ways जिससे आप बेस्ट इंटरेक्ट कर सकते हैं डिफरेंट चीज़ों के साथ। This module contains utility functions for working with documents and integration to the different vector database. Vector database क्या होता है? टेक्स्ट को आप वेक्टर्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं, और वेक्टर्स क्या होते हैं, वो बेसिकली नंबर्स या टोकन्स होते हैं जिनको आप यूटिलाइज कर सकते हैं for different kind of analysis using large language model. Agents का मैंने आपको पहले भी बता दिया, कुछ ऐसे ही एप्लीकेशंस के अंदर आप जो प्री पॉलिसीज दे देते हैं वो एजेंट्स कहलाते हैं। Some application require not just a pre determined chain of calls to LLMs or other tools, but potentially to an unknown chain that depends on the user input. तो वहाँ पे आप एजेंट्स को यूज़ करते हैं। देन आपके पास चेन्स आती हैं। चेन्स क्या होती हैं? बेसिकली दो या दो से ज़्यादा मॉडल्स को जोड़ने के लिए यूज़ होती हैं। सो, इस पे मैं बहुत ज़्यादा बहस नहीं करने वाला इस वक्त, क्योंकि ये पूरा एक वर्क फ्लो है और इसके ऊपर अगर आप 20 दिन भी लगातार बैठ के प्रैक्टिस करें that would not be enough. तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपको बताता हूँ कि इसको इंस्टॉल कैसे किया जाता है। आपने सिर्फ पिप इंस्टॉल langchain करना है and it will be install there. ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद आप इसका डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सो इंस्टॉलेशन तो हम साथ साथ करते हैं, मैं अभी इसको इंस्टॉल करता हूँ और फिर हम इस पर बात करते हैं। सो, मैं यहाँ पे zero zero under zero one underscore langchain dot I P Y N B, ये मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे हमने क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है और उसके लिए मैं टर्मिनल अपना ओपन करता हूँ यहाँ पे, और टर्मिनल के अंदर मैं माम्बा एक इन्वायरमेंट लिस्ट, मैं अपनी इन्वायरमेंट लिस्ट देखता हूँ कि मैंने किसके अंदर इसको इंस्टॉल करना, and I am going to install this in Streamlit environment. ठीक है, क्योंकि हमने उसी को यूज़ करना है। सो मैं यहाँ पे माम्बा एक्टिवेट, कोंडा या माम्बा सेम चीज़ है, Streamlit underscore E N V, और यहाँ पे मैं इसको इंस्टॉल करूँगा। मैं लिखता हूँ पिप इंस्टॉल langchain. तो बेसिकली सिर्फ इतनी सी कमांड लिखने से ये आपके पास इंस्टॉल हो जाएगी। ठीक है, सो अगर आपने अभी तक इसे इंस्टॉल नहीं किया, you can also run this command और होपफुली ये आपके पास langchain इंस्टॉल हो जाएगी। राइट, जैसे ये आपके पास इंस्टॉल होती है, you can also install using Conda, लेकिन basically LangChain is the best way to install. आपके पास सिक्स मेन एरियाज हैं ऑफ एप्लीकेशन यूजिंग langchain. ठीक है, मीन वाइल हमारे पास ये इंस्टॉल हो रही है। अब हम आगे सिक्स एरियाज ऑफ एप्लीकेशन पे चलते हैं। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इस लेक्चर को बड़ी गौर से सुनिएगा, because this is the basis for our upcoming lecture, जिसके अंदर हम वेब एप्लीकेशंस बनाएंगे using A P Is, using LangChain, using transformers from Hugging Face, and there are many other things जिनको हम यूटिलाइज करने वाले हैं to create a big application, a big or two or three, whatever is there. We are going to create multiple applications using Streamlit, using PyTorch, using TensorBoard, using और, uh, there are many other libraries as well. मैं आपको इसमें बोर नहीं करना चाहता अभी इस वक्त के लिए। तो अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया langchain तो please do install it now, like कर दीजिएगा।